चुनाव आयुक्त अरुण गोयल अचानक से इस्तीफा दे देते हैं, जबकि उनका कार्यकाल 2027 तक होता है। लेकिन अचानक से अरुण गोयल के इस्तीफे ने कई सवालों को जन्म दे दिया है। सवाल यह भी कि क्या चुनाव आयोग में सब ठीक ठाक है और आखिर क्यों अरुण गोयल ने अचानक से इस्तीफा दे दिया। तो आज हम आपको इसकी इनसाइड स्टोरी सुनाने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हर्ष भारद्वाज, आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. 7 मार्च का दिन होता है, यानी चुनाव आयुक्त अरुण गोयल के इस्तीफा देने से एक दिन पहले। उसी दिन निर्वाचन सदन के ऑफिस में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। इस दिन गोयल ने मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार के नेतृत्व में हुई चुनाव आयोग की बैठक में हिस्सा भी लिया। इस बैठक का आयोजन विदेश मंत्रालय की तरफ से किया गया था, लेकिन ठीक इसके एक दिन बाद गोयल ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपना इस्तीफा सौंप दिया। इससे पहले 4 से 5 मार्च को मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार और गोयल चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने के लिए पश्चिम बंगाल की यात्रा पर थे। आयोग आम चुनाव की तैयारियों के लिए इन दिनों अलग अलग राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश की यात्राओं पर है और गोयल ने इस यात्रा से पहले तबीयत खराब होने की शिकायत की थी। हालांकि तबीयत खराब होने के बावजूद गोयल ने 4 मार्च को चुनाव आयोग की कई संगठनों के साथ हुई बैठक में हिस्सा भी लिया। ये मीटिंग रात के लगभग 8 बजे तक चली। 5 मार्च की सुबह चुनाव आयोग के अधिकारी कोलकाता के ओबेरॉय ग्रैंड होटल में रुके। वहीं पर गोयल के लिए एक डॉक्टर भी बुलाया गया। डॉक्टर ने उन्हें कुछ दवाइयां दी, लेकिन तबीयत ठीक न होने के कारण गोयल 5 मार्च को दोपहर 12 बजे कोलकाता में चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं हो पाए। चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बाकी अफसरों के साथ गोयल भी वापस दिल्ली आ गए। अगले दिन 6 मार्च को गोयल निर्वाचन सदन के ऑफिस में काम करने गए। हालांकि उस दिन कोई खास मीटिंग नहीं थी जिसके लिए पूरे अधिकारियों को आना जरूरी था। 7 मार्च को गोयल चुनाव आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार के साथ विदेशी मीडिया से बातचीत करने वालों में से एक थे, जहां Reuters, New York Times, Associated Press, Bloomberg News, BBC, Nikkei, Deutsche Welle, France 24 और ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन जैसे अंतर्राष्ट्रीय मीडिया संगठनों के 27 पत्रकार मौजूद थे। चुनाव आयोग और अन्य विषयों से जुड़े सवालों के जवाब मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने ही दिए और गोयल खामोश रहे। 8 मार्च को गोयल को चुनाव आयोग की गृह सचिव अजय भल्ला के साथ बैठक में शामिल होना होता है। इस बैठक में सुरक्षा कर्मियों की तैनाती को लेकर चर्चा होनी थी, जो चुनावों के लिए बेहद अहम काम होता है। लेकिन इस बैठक से पहले ही गोयल ने अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को भेज दिया। गोयल के इस्तीफे की कॉपी ना तो मुख्य चुनाव आयुक्त को भेजी गई और ना ही इसे किसी और को दिया गया। इसके बाद गोयल के इस्तीफे को राष्ट्रपति मुर्मू ने 9 मार्च को स्वीकार कर लिया। अब ऐसे में सवाल उठे कि क्या अरुण गोयल का मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार से कोई मतभेद था, क्या गोयल का सरकार के साथ कोई मतभेद था, या फिर उन पर किसी ने इस्तीफा देने का दबाव बनाया।
फिलहाल अपने इस्तीफे में अरुण गोयल ने व्यक्तिगत कारणों का हवाला दिया है। हालांकि ये माना जा रहा है कि अरुण गोयल के इस्तीफे की वजह कुछ और है। फिलहाल भारत के चुनाव आयोग में 3 चुनाव आयुक्त होते हैं, जिनमें से एक मुख्य चुनाव आयुक्त यानी सीईओ होता है। राजीव कुमार इस समय भारत के चुनाव आयुक्त हैं। फरवरी में अनूप चंद्र पांडे चुनाव आयुक्त के पद से रिटायर हुए हैं। उनकी जगह अभी कोई नियुक्ति नहीं हुई। वहीं अरुण गोयल ने अचानक इस्तीफा दे दिया है। अब सिर्फ मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ही चुनाव आयोग में एकमात्र आयुक्त बचे हैं। खैर, अभी एडीआर के कुछ सदस्य और कुछ विश्लेषक ये कह रहे हैं कि अरुण गोयल के मतभेद केवल मुख्य चुनाव आयुक्त से नहीं बल्कि सरकार से भी थे और इसी वजह से उनका इस्तीफा हुआ। पर सच्चाई क्या है ये अभी कोई नहीं जानता। फिलहाल देश में अप्रैल मई में आम चुनाव होते हैं। हालांकि अभी तक 2024 आम चुनावों यानी लोकसभा चुनावों के लिए कोई कार्यक्रम घोषित नहीं किया गया। साल 2014 के चुनावी कार्यक्रम की घोषणा 5 मार्च 2014 को कर दी गई थी, जबकि 2019 के चुनावी कार्यक्रम की घोषणा 10 मार्च को कर दी गई थी। ऐसे में यह माना जा रहा है कि आगामी लोकसभा चुनावों का कार्यक्रम जल्द ही घोषित किया जा सकता है। ऐसे में कुछ विश्लेषक ये भी मानते हैं कि अरुण गोयल के इस्तीफे के तार चुनावी कार्यक्रम से भी जुड़े हो सकते हैं। कहा जाता है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। भारत में आम चुनाव दुनिया भर में लोकतंत्र का सबसे बड़ा कार्यक्रम होते हैं। हालांकि चुनावों में पारदर्शिता का सवाल हमेशा उठता रहा है। हाल ही के दिनों में ईवीएम के इस्तेमाल को लेकर भी सवाल उठे थे और अचानक से गोयल के इस्तीफे ने भी भारत के चुनाव आयोग की निष्पक्षता और विश्वसनीयता पर सवाल खड़े कर दिए हैं, क्योंकि इस अचानक हुए इस्तीफे से सबसे बड़ा नुकसान चुनाव आयोग की विश्वसनीयता को हुआ है। खैर, जब तक गोयल के इस्तीफे का कारण सामने नहीं आ जाता, जब तक कुछ भी कहना ठीक नहीं होगा। फिलहाल चुनाव आयोग में 2 चुनाव आयुक्तों के पद अब भी खाली हैं और अब सिर्फ मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ही रह गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम की व्यवस्था करने के लिए कहा था। हालांकि केंद्र सरकार नियुक्ति के लिए नया कानून लेकर आई थी। इसके तहत चयन समिति को चुनाव आयोग को नियुक्त करना है। इसमें भारत के प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष के नेता और प्रधानमंत्री की तरफ से नामित केंद्रीय कैबिनेट के एक मंत्री शामिल होंगे। लेकिन अब यह सवाल उठाया जा रहा है कि अगर नए आयुक्त तुरंत नियुक्त कर भी दिए जाते हैं तो क्या उन्हें अपनी जिम्मेदारी निभाने के लिए पर्याप्त समय मिल पाएगा? वैसे देखा जाए तो अब सिर्फ राजीव कुमार ही चुनाव आयोग में फैसला लेंगे। अगर 2 नए आयुक्त नियुक्त भी कर दिए जाएं तो उन्हें काम समझने में भी वक्त लगेगा। ऐसे में पूरा दारोमदार राजीव कुमार पर ही आ जाता है। फिलहाल अरुण गोयल पंजाब कैडर के रिटायर्ड आईएएस अधिकारी हैं। गोयल नवंबर 2022 में भारत के चुनाव आयुक्त बने थे। अरुण गोयल की नियुक्ति को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती भी दी गई थी। अरुण गोयल ने 37 साल तक आईएएस के रूप में काम किया। 31 दिसंबर 2022 को अरुण गोयल रिटायर होने वाले थे, लेकिन इससे महीना भर पहले 18 नवंबर 2022 को उन्होंने वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लिया और वॉलंटरी रिटायरमेंट होने के एक दिन बाद ही भारत के राष्ट्रपति ने उन्हें चुनाव आयुक्त के पद पर नियुक्त कर दिया था। 5 मई 2022 से खाली पड़े चुनाव आयुक्त के पद पर नियुक्त होने के अगले ही दिन अरुण गोयल ने कार्यभार संभाल लिया था। हालांकि अरुण गोयल की नियुक्ति के समय सुप्रीम कोर्ट मुख्य चुनाव आयुक्त चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर याचिकाओं की सुनवाई कर रहा था। अरुण गोयल की नियुक्ति को चुनावों में पारदर्शिता के लिए काम करने वाली संस्था एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म यानी एडीआर ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। हालांकि ये याचिका अदालत ने खारिज कर दी थी। एडीआर की दलील थी कि अरुण गोयल को चुनाव आयोग में नियुक्ति की जानकारी रही होगी, इसलिए ही उन्होंने एक दिन पहले ही स्वेच्छा से रिटायरमेंट ले लिया था। दरअसल चुनाव आयुक्त को नियुक्त करने के पैनल ने जिन 4 अधिकारियों को शॉर्टलिस्ट किया था उनमें अरुण गोयल के पास सबसे कम अनुभव था, लेकिन अरुण गोयल की नियुक्ति हो गई थी। गोयल की नियुक्ति के समय मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर याचिकाएं सुन रहे सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में टिप्पणी की थी कि जिस दिन नियुक्ति पैनल ने गोयल का नाम शॉर्टलिस्ट किया उसी दिन गोयल ने स्वेच्छा से रिटायरमेंट का आवेदन कर दिया था और उसे स्वीकार भी कर लिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की थी कि इस बात को लेकर थोड़ा आश्चर्य हुआ कि अधिकारी ने यानी गोयल ने 18/11/2022 को स्वैच्छिक रिटायरमेंट के लिए आवेदन कैसे किया, अगर उसे नियुक्त करने के प्रस्ताव के बारे में जानकारी नहीं थी। फिलहाल विरोध और सवालों के बावजूद अरुण गोयल ने पद से इस्तीफा नहीं दिया था। हालांकि अब अचानक उन्होंने इस्तीफा देकर सबको चौंका दिया है, क्योंकि एक समय ऐसा था जब केंद्र सरकार ने गोयल को नियुक्त करने के लिए सभी कायदे कानून नजरअंदाज कर दिए थे। सुप्रीम कोर्ट ने भी सख्त टिप्पणियां की थी। अब गोयल ने अचानक इस्तीफा दे दिया है। इससे यह कहा जा सकता है कि चुनाव आयोग में सब कुछ ठीक-ठाक नहीं चल रहा है। फिलहाल ऐसी और तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Shreshth Bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.